Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। मेरे बड़े भाई बहनों को चाय पास छोटों को ढेर सारा प्यार। मैं शबनम स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में आप सभी का। आप सब कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो सुबह के कामों से हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो गई है और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो इधर हम रसोई में आ गए हैं और लेकर आए हैं मूली। तो आज हम बनाएंगे मूली का साग। और मूली हमारे खेत में ही हो जाती हैं, तो ये खेत से ही आई थी और बिल्कुल हरे हरे से मूली के पत्ते थे, तो हमने कहा चलो मिक्स करके बना लेते हैं। बहुत बार हमने बनाई है मिक्स करके सब्ज़ी, लेकिन अब सीज़न जा रही है। शुरू शुरू में ज़्यादातर लोग बनाते हैं, लेकिन अब सीज़न जा रही है तो कम ही बनाते हैं पत्ते और मूली साथ में। तो आज हम भुंजिया वाली बनाएंगे, पत्ता और मूली एक साथ में ही। तो इसको अच्छे से हम काट छील लेते हैं और जो पत्ते थे बेकार बेकार से वो हमने निकाल दिए हैं। बिल्कुल थोड़े से ही पत्ते रखे हैं, बिल्कुल बीच बीच के जो थे अच्छे अच्छे पत्ते वही हम निकाल रहे हैं और बाकी के जो बड़े बड़े पत्ते हैं वो हम निकाल देंगे, वो भैंस के लिए हो जाएंगे। तो इस, इसको मूली को अच्छे से काट लेते हैं, साग को भी काट लेते हैं। उसके बाद में इनको हम उबलने के लिए रख देंगे। उसके बाद में ही नमक मिर्चा मिलाएंगे मूली में। तो मूली भी काट लेते हैं सारी। तो आधी हम मूली रखेंगे और आधे इनके पत्ते बनाएंगे। और आरोही भी आ गई थी और चाय नाश्ता हमारा वहीं पर हो जाता है, आप सभी ने तो देखा ही है। और यहाँ पर चूल्हा भी हमने जला लिया था क्योंकि ठंडी हो जाती है सुबह के टाइम, अब और भी ज़्यादा ठंडी होने लगी है, तो पूरा दिन ही ठंडी होती रहती है। तो इधर पत्ते काट लेते हैं और आरोही चाय आय पी कर आई हैं क्योंकि ये बैठ जाती हैं चूल्हे के पास तो आराम इनको रहती है, ताप भी लेती हैं साथ साथ में, तो इनको लेकर ही आते हैं ज़्यादातर तो। और आग हमारी बुझ गई थी चूल्हे की, तो हमने एक कंडा लगा दिया है, तो फिर से आग हमारी बन जाएगी। और पत्ता काट लेते हैं, उसके बाद में उबलने के लिए रखेंगे। और इन दिनों में हमारी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं रहती है, तो इसी वजह से हमारा ब्लॉग नहीं आ पा रहा है। और बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट भी किया था कि सिस्टर आपका ब्लॉग क्यों नहीं आया है, तो हमने रिप्लाई भी दिया है। तो थोड़ी सी तबीयत नहीं ठीक रहती है तो इसी वजह से लेट हो जाता है, नहीं भी आ पाता है, तो उसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहूँगी। और इधर हमारे पत्ते सारे काट लिए हैं अच्छे से, अब उबलने के लिए रख देते हैं। तो पहले हमने नीचे साइड में मूली रख दी है, ऊपर से सारे पत्ते रख देंगे और झाँक देंगे अच्छे से, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि इसमें और पानी निकल ही आएगा। जब ये उबल जाएंगे उसके बाद में पानी बहुत सारा हो जाता है। चूल्हा जलाकर सब्जी को रख दिया है चूल्हे पर और इधर थोड़ा सा पानी लेकर आते हैं, पानी इसमें डाल देंगे। और जो भी हमारा कूड़ा उड़ा पड़ा था वो भी हम लेकर गए हैं क्योंकि वो भी कूड़े में डाल देंगे। तो साथ साथ में जो भी कूड़ा उड़ा हो जाता है वो भी हम साथ में ही करते जाते हैं, तो थोड़ा सा काम हल्का हो जाता है, नहीं तो बाद में बहुत सारा कूड़ा उड़ा हो जाता है।
और उधर हमारी सब्ज़ी बन रही है तो हम इधर आ गए थे घर में। कई दिन हो गए थे हमने मूली काटी हुई थी अचार के लिए और कई दिन इसमें सूखने में लग गई, तो हमारी मूली अच्छे से सूख गई थी। तो हमने कहा आज अचार इस इनका बना देते हैं, रख देते हैं अचार। तो इसमें थोड़ा सा हम सरसों का तेल लगाएंगे और हमने थोड़ा सा छिरका भी निकाल लिया है, जो कि हमारे यहाँ गन्ने के रस से बनाया जाता है छिरका, जिसको हम बोलते हैं, और बहुत ही अच्छा होता है छिरका, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है और लाभदायक भी होता है। तो वही हमने थोड़ा सा गिलास में निकाल लिया है और छन्नी से इसको अच्छे से छान लेंगे। तो थोड़ा सा हम छिरका डालेंगे और वो जो हमने मिर्च का अचार रखा था उसमें भी थोड़ा सा मिलाना था, तो उसमें भी दूसरे वाले डब्बे में भी हम छिरका मिला देंगे। और इसमें अगर छिरका डाल दो अचार में तो खटाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है, खटाई नहीं लगती है। तो इसी वजह से खटाई की जगह पर हम छिरका ही डाल देते हैं। और अच्छे से सारे मसाले भी मिला लिए हैं। मसाले तो हमारे पिसे हुए रखे ही थे, जो कि बुआ ने उस समय अचार रखा था मिर्च का, तो वही वाले हमारे मसाले बचे हुए थे, तो वही वाला थोड़ा सा मसाला हमने इसमें मूली में मिला दिया है। और थोड़ी सी हमने हल्दी डाल दी है और थोड़ा सा ही बस तेल लगा हुआ है। हमारा मूली का अचार तैयार हो गया है। तो अच्छे से हमने इसको मिला दिया है डिब्बे में करके। और आरोही के पापा को ज़्यादा मूली का अचार पसंद है, तो ये वाला मिर्चे वाला डब्बा है, तो इसमें मिर्च का अचार रखा हुआ है। तो इसमें भी थोड़ा सा वो मसाला बचा था, वो वही वाला ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसमें छिरका डाल देंगे। और इधर आरोही भी आ गई थी, तो थोड़ा सा अभी नमक हमको डालना है। नमक हम भूल गए थे, तो नमक को हमने बाद में ही डाला था, क्योंकि हमने मूली का अचार तो रख दिया था लेकिन नमक डालना भूल गए थे, तो बाद में हमने उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है और बस हमारा अचार तैयार हो गया है। और दूसरे तीसरे दिन खाने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि इसको दो तीन दिन हम धूप में भी रख देंगे तो अच्छे से हमारा अचार बन जाएगा। और उसके बाद में और अपने बाकी के काम करेंगे। तो हमने कहा ये वाला काम पहले कर लेते हैं, नहीं तो बहुत जल्दी से ही भूल जाते हैं। जो ये छोटे मोटे काम होते हैं इनको बड़ा ही ध्यान रखना पड़ता है कि अभी हमको ये काम करना है, तो जो काम ध्यान आ जाता है वो वाला हम पहले ही कर लेते हैं और बाकी के काम जो हमारे होते हैं वो बाद में ही रह जाते हैं। और इधर उसके बाद में आ गए हैं रसोई में, तो अच्छे से हमारी मूली जो हमने उबलने के लिए रखी थी, मूली का साग, मूली का साग भी इसको बोल बोल सकते हैं और इसको कड़री भी बोल सकते हैं, मूली की कड़री। तो हमारे यहाँ तो ज़्यादातर लाही का साग को भी कड़री ही बोला जाता है और इसको भी कड़री बोलते हैं, क्योंकि मूली की कड़री, क्योंकि पत्तों को ज़्यादातर कड़री ही बोलते हैं। और इधर हम इसको निकाल लेते हैं कढ़ाई से और पानी पानी अलग कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। मूली का साग हमारा ठंडा हो जाए उसके बाद में इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं रखेंगे। और तब तक हमारा मूली का साग ठंडा हो रहा है और इधर तब तक हमने आटा तैयार कर लिया था रोटी के लिए। तो पहले हम रोटियां बना लेंगे, क्योंकि मूली का साग ठंडा होने में बहुत ही टाइम लग जाएगा।
और थोड़ा सा ज़्यादा ही है साग तो ठंडा होने में उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा। तो तब तक हम रोटियां बना लेते हैं। और रोटी बनाएंगे आज मोटी वाली, क्योंकि मूली के साग के साथ में और ये लाही का साग जो होता है उसके साथ में मोटी रोटी बहुत ही अच्छी लगती है पानी वाली। तो सारी रोटी आज हम मोटी ही वाली बनाएंगे और थोड़ी सी चावल की रोटी भी सेकेंगे, वो बाद में सेकेंगे। पहले हम गेहूं की रोटी बना लेते हैं, उसके बाद में चावल की रोटी सेकेंगे। और जो ये मोटी रोटी होती है ना कि चूल्हे पर बनाओ तो बहुत ही अच्छी लगती है, बिल्कुल धीरे धीरे आंच में सिकती है तो बहुत ही अच्छी लगती है। ठंड के दिनों में चूल्हे पर खाना बनाते हुए भी अच्छा लगता है। तो इन दिनों में हम पूरा खाना अपना चूल्हे पर ही बना लेते हैं, तो इससे है ना कि गैस की भी बहुत सारी बचत हो जाती है। तो बिल्कुल भी हमारी गैस नहीं ख़त्म होती है, तो सिर्फ चाय ही हमारी गैस पर बन जाती है और बाकी का तो हम खाना पूरा का पूरा गैस चूल्हे पर ही बना लेते हैं। और चूल्हे पर बनाते हुए भी अच्छा लगता है ठंड के दिनों में, क्योंकि साथ में तापते भी रहो और खाना भी हमारा पूरा बन जाता है। और आरोही भी रोटी बना रही हैं, तो दो तीन रोटी आरोही ने भी बना ली है। तीन रोटी इनकी तावे पर सिक रही हैं और भी हमको बनाकर दे रही थी। बहुत तो बहुत सारी ये रोटियां बना लेती हैं और फिर यही वाली रोटी जो अपने आप बनाती हैं खुद से, यही वाली फिर खा भी लेती हैं। और अगर इनकी रोटियां ना सेको ये जो बनाती हैं तो बहुत जल्दी से ही मुंह फुला लेती हैं, तो इसी वजह से इनकी रोटियां तो सेकनी ही पड़ेंगी। तो कितनी सारी इन्होंने रोटियां बनाई हुई हैं और आटा मांग रही थी तो ये इधर बैठी हुई हैं और पांच रोटियां इन्होंने अपनी बना ली हैं। तो इतनी छोटी छोटी सी रोटियां बनाई हैं, तो इनकी भी सेक देते हैं साथ में, क्योंकि ये खा लेंगी। और वैसे तो ज़्यादातर ये वाली रोटियां खाती नहीं हैं, चावल ज़्यादा पसंद करती हैं आरोही, तो चावल ही ज़्यादातर खाती हैं। तो रोटियां सिक जाएं उसके बाद में हम अपनी सब्ज़ी बनाएंगे। तो इधर तब तक ये चावल का आटा भी हमने मार लिया था, तो चावल की रोटियां भी सेंकने लगे थे। हमने कहा चावल की रोटी भी सेंक लेते हैं, उसके बाद में ही सब्जी को बनाते हैं। आरोही की रोटी जो तावे पर सिक रही थी वो भी हमने आग पर सिकने के लिए रख दी है। तो आरोही की सिक जाए रोटी, फिर आरोही को दे देते हैं खाने के लिए। और जो ये चावल वाली रोटी होती है ना, थोड़ा सा टाइम लग जाता है इसको सेंकने में। तो तावे पर वाली हमारी जल्दी से रोटी हो जाती है। और जो हम घय में रखते हैं, हमारे यहाँ इसको घय बोलते हैं, जो अंदर की साइड में इसको रोटी को रखते हैं, थोड़ी सी जगह बना लेते हैं आग हटाकर, और वहीं पर हम लोग रख कर इसको रोटी को सेंकते हैं। तो इसको हमारे यहाँ घय बोलते हैं, घाबा भी बोलते हैं। तो वहीं पर रख कर इसको रोटी को सेंक लेते हैं अच्छे से। तो चावल की जो रोटी होती है अगर ना, गेहूं की रोटी जल्दी से सिक जाती है, लेकिन चावल की रोटी उतनी जल्दी से नहीं सिक पाती है, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है। और धीरे आंच में ही सेंकते हैं तो हमारी बहुत ही अच्छे से रोटी भी सिक जाती है। मूली के साग को भी हमने अच्छे से निचोड़ लिया है और लहसुन छील लिया है इसमें मूली के साग में छौंका लगाने के लिए। तो मूली के साग की हम भुजिया बनाएंगे और नमक मिर्चा डालेंगे, इसमें हल्दी नहीं डालेंगे, सिर्फ हम नमक मिर्चा ही डालेंगे और लहसुन से छौंका लगाएंगे। तो थोड़ा सा हमारा तेल ज़्यादा पड़ गया था तो इसी वजह से हमने निकाल लिया है, क्योंकि थोड़ा थोड़ा ही डालते हैं, ज़्यादा नहीं तेल डालते हैं। वैसे भी मूली का जो ये भुजिया होता है बहुत ही अच्छा लगता है। और इधर बुआ लेने के लिए आ गई थी खाना, क्योंकि ये खाना लेकर जाएंगी खेत पर। और इस समय हमारे यहाँ अमरूद वाली बगिया में जो है ना कि अमरूदें पक गई हैं, बहुत ही अच्छे से पकी हुई हैं।
बिल्कुल घुली घुली सी हो गई हैं। तो वहीं पर ये सारे लोग दिन भर रहते हैं, ज़्यादातर आरोही भी चली जाती है। स्कूल से आती हैं आरोही बगिया को ही चली जाती हैं, क्योंकि सारे लोग ज़्यादातर बगिया में ही रहते हैं और सारे घर के जो बच्चे हैं वही वो भी वहीं पर रहते हैं। तो इसी वजह से आरोही भी वहाँ पर चली जाती हैं और फिर खेलती रहती हैं। और बुआ खाना लेकर जाएंगी क्योंकि पापा वहीं पर हैं। एक लोग बगिया में बराबर से बने रहते हैं रखाने के लिए, तो बहुत जल्दी से बंदर अंदर आ जाते हैं और सारा नुकसान कर जाते हैं, तो इसी वजह से एक लोग बगिया में ज़रूर ही रहते हैं। आरोही आज स्कूल नहीं गई थी क्योंकि जो घर के बच्चे जाते हैं स्कूल वो नहीं आज गए हैं, तो इसी वजह से आरोही को भी नहीं हमने स्कूल भेजा है। और आरोही के पापा की थोड़ी सी आज तबीयत नहीं ठीक है, उनके दांत में और जो दाढ़ है उसमें बहुत ही दर्द हो रहा है, तो आरोही के पापा भी आज कहीं नहीं गए हैं, घर पर ही हैं, लेटे हुए हैं। वो सुबह से ही लेटे हैं, बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो टेबलेट भी खाई है लेकिन कोई असर नहीं हो रहा था, तो इसी वजह से वो लेट ही गए कि आज हम नहीं कहीं जाएंगे। और इधर हमारा खाना आना बन गया था, तो यहाँ पर साफ़ सफाई कर देते हैं। और आग हमारी अभी चूल्हे में भरी हुई थी, तो इसी वजह से आज हमने अमरूदें भुनने के लिए डाल दी हैं चार। तो हमने कहा अमरूदें भुन जाएंगी और थोड़ी सी ही आग में वैसे भी भुन जाती हैं क्योंकि अमरूदें पकी हुई हैं, बहुत ही अच्छे से पक गई हैं, तो जल्दी से ही भुन जाएंगी। और भुनी हुई अमरूद बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही मीठी भी लगती है और नुकसान भी नहीं करती है। चाहे बच्चे खाएं या बूढ़े खाएं, कोई भी खाएं, लेकिन नुकसान नहीं करेगी। और वैसे तो अमरूद जब भी पक जाती है तो हमारे यहाँ ज़्यादातर सारे लोग कच्ची जो अमरूद खाते हैं नमक के साथ में ही खाते हैं, तो भी नहीं नुकसान करती है। और भुनी वाली अमरूद जो होती है ना कि खांसी आंसी बिल्कुल भी नहीं आती है, तो इसी वजह से हमने कहा आज भून लेते हैं अमरूद, भुनी हुई खाएंगे। और इधर आ गए हैं हम घर पर, तो आप सभी को दिखाते हैं कि आरोही के पापा लेटे हुए हैं, रजाई ओढ़ कर लेटे हुए हैं। और इधर आरोही के खिलौने उलौने रखे हुए हैं खटिया पर और ये लेटे हुए हैं। तो ये बिल्कुल भी सुबह से उठे ही नहीं है, थोड़ी सी चाय पी थी उसके बाद में लेटे हैं तब से। और अभी खाना आना भी नहीं खाया है, तो जब भी उठेंगे तब खाएंगे खाना। और एक ये जो हमारे यहाँ बिल्ली है ये बहुत ही परेशान करती है, तो पूरा दिन इधर उधर से घूमती ही रहती है। और इधर हमारी अमरूदें भी भून गई हैं। और आज का ब्लॉग दोस्तों बस यहीं तक, कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ में। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।